नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे चैनल पर, जहां पर आपको स्टॉक मार्केट LATEST NEWS मिलती रहती है। तो दोस्तों आज हम बात करने जा रहे हैं VODAFONE IDEA के बारे में। वहां पर बड़ी न्यूज आ रही है और आपने उसका शेयर आज ट्रैक किया होगा तो आपने देखा होगा लास्ट में एकदम तेजी आई थी। तो वो किस न्यूज की वजह से आई थी पूरी न्यूज डिस्कस करेंगे और क्या उस न्यूज से वोडाफोन इंडिया, जो वोडाफोन पीएलसी की पेरेंट कंपनी है, जो यूके बेस्ड कंपनी है, तो उधर एक न्यूज आई है, पर उससे क्या वोडाफोन इंडिया को कुछ फायदा हो सकता है, तो ये सब हम डिस्कस करेंगे। तो वीडियो शुरू करने से पहले बोलना चाहूंगा, जो लोग चैनल पर नए हो चैनल को सब्सक्राइब कर ले ताकि आपको स्टॉक मार्केट की LATEST NEWS और एनालिसिस मिलता रहे। voda IDEA का अगर आप शेयर देखेंगे तो आज तकरीबन एक रेंज में चल रहा था। आज ऊपर की तरफ खुला था क्योंकि ओवरऑल मार्केट बुलिश हो गया था। कल हजार पॉइंट की गिरावट के बाद आज सेंसेक्स तकरीबन साढ़े आठ सौ पॉइंट के आसपास ऊपर था। तो वहां पर आज ज्यादातर स्टॉक्स हरे निशान में थे और VODAFONE IDEA में भी तेजी थी। पर आप देख सकते हैं कि तकरीबन दो बजे के आसपास VODAFONE IDEA में एक बड़ा जंप आया, बारह परसेंट से ऊपर बंद हुआ, पर पीक पर ये चौदह से पंद्रह परसेंट ऊपर चला गया था। तो एक दिन में इतनी बड़ी तेजी ये पहली बार हम नहीं देख रहे हैं VODAFONE IDEA में। जब पीछे एजीआर का मैटर हुआ था तब रोज जैसी हियरिंग्स हो रही थी, जैसी न्यूज आ रही थी, उस हिसाब से VODAFONE IDEA में बहुत फ्लक्चुएशन होती थी। तो यहाँ पर एक तो हमें इस बात का ध्यान रखना है कि हम काफी हाई प्राइस पर ना फंस जाएं बिना कोई फंडामेंटल्स को जाने। एनएसई पर देखें तो आज क्वांटिटी फिर काफी हाई अमाउंट में ट्रेड हुई है, पचास करोड़ से ऊपर शेयर्स ट्रेड हुए हैं और डिलीवरी आप देख सकते हैं बीस परसेंट की उठाई गई है। तो काफी लोगों ने आज इंट्राडे किया VODAFONE IDEA में, जब काफी ऊपर शेयर चला गया लोगों ने अपनी प्रॉफिट बुकिंग की। तो आप देख सकते हैं तकरीबन दस करोड़ के आसपास शेयर्स उठाए गए हैं। तो न्यूज देख लेते हैं दोस्तों, क्या है कि वोडाफोन, जो वोडाफोन इंडिया की पेरेंट कंपनी है यूके बेस्ड, वो एक केस जीत चुकी है आर्बिट्रेशन अगेंस्ट इंडिया, यानी इंडिया गवर्नमेंट के अगेंस्ट एक केस किया था उन्होंने। जो पहले डील हुई थी उनकी हज के साथ, वहां पर इंडियन गवर्नमेंट ने उनसे टैक्स के रेफरेंस में लाइबिलिटी रखी थी वोडाफोन पर और वहां पर काफी बड़ी अमाउंट मांगी थी। तो VODAFONE IDEA ने अप्लाई किया इंटरनेशनल कोर्ट में और वहां पर उस केस का रिजल्ट अब आया और VODAFONE IDEA वो केस जीत गया है। तो आप देख सकते हैं टैक्स की जो डिमांड थी वो थी बीस हजार करोड़ रुपए की, तो काफी बड़ी अमाउंट है। और ये अमाउंट अगर बच जाती तो वोडाफोन अपनी सब्सिडरी जो वोडाफोन इंडिया है वहां पर ये अमाउंट इन्वेस्ट कर सकता है अगर वो चाहे तो। तो वो बात की बात है, फिलहाल एजीएम भी आनी है तो काफी कुछ पता लग सकता है। और वहां पर परमानेंट कोर्ट ऑफ आर्बिट्रेशन, ये एक इंटर गवर्नमेंट कोर्ट है जो इंटरनेशनल डिस्प्यूट्स को सॉल्व करता है। जो बड़ी-बड़ी फर्म्स के बीच में अलग कंट्रीज की वहां पर डिस्प्यूट्स हो जाते हैं, गवर्नमेंट के लॉज कोई कंपनी के किसी फर्म के अगर डिस्प्यूट क्रिएट करते हैं तो वहां पर परमानेंट कोर्ट ऑफ आर्बिट्रेशन का काम आता है। तो यहाँ पर अब इन्होंने हियरिंग दे दी है कि बीस हजार करोड़ जो VODAFONE IDEA से मांगे गए थे, अब VODAFONE IDEA वो केस जीत चुका है, यानी पे नहीं करने पड़ेंगे फिलहाल की सिचुएशन देखें तो। वहां पर उन्होंने बताया कि इंडियन टैक्स डिपार्टमेंट ने जो प्रस्ताव आगे रखा वो ब्रीच कर रहा है, यानी वो फॉलो नहीं कर रहा है फेयर एंड इक्विटेबल ट्रीटमेंट को, यानी सबके साथ बराबर ट्रीटमेंट की जाए तो उस चीज को फॉलो नहीं कर रहा है जो इंडियन टैक्स डिपार्टमेंट अपना प्रस्ताव आगे रख रहा था। तो India Netherlands bilateral investment protection agreement, इसके अकॉर्डिंग VODAFONE IDEA मांग रहा था कि उनके राइट्स को सिक्योर किया जाए, उनको पे नहीं करना पड़े टैक्स, और वहां पर वोडाफोन की जीत हुई है।
और साथ साथ इंडियन टैक्स डिपार्टमेंट को ऑर्डर दे दिया कि वो सीज कर दे, यानी स्टॉप कर दे आगे क्वेश्चनिंग को, आगे इस डिस्प्यूट को आगे नहीं ले जाया जाए। अगर फेलियर होता है कि आगे कुछ कदम उठाए जाते हैं बिना कोर्ट की रूलिंग के अकॉर्डिंग, तो वहां पर इंटरनेशनल रिस्पॉन्सिबिलिटी यानी काफी बड़ा एलिगेशन लग सकता है इंडियन टैक्स डिपार्टमेंट के ऊपर। तो वोडाफोन फेस कर रहा था टैक्स क्लेम तकरीबन बीस हजार करोड़ के, वहां पर इंटरेस्ट भी शामिल था, पेनल्टी भी शामिल थी। और इसमें एक जो डील हुई थी आपको याद होगा वोडाफोन और हचिसन, जो हच था काफी फेमस ब्रांड हुआ करता था इंडिया में, वहां पर वोडाफोन ने उनका स्टेक लिया था। तो उसके अकॉर्डिंग इंडियन गवर्नमेंट इनसे चौदह हजार दो सौ करोड़ मांग रही थी और साथ में जो डील हुई थी तकरीबन सात साढ़े सात हजार करोड़ की, वो अमाउंट भी मांगी जा रही थी। तो यूपीए गवर्नमेंट की तरफ से बोला गया था कि जो हच और वोडाफोन की डील थी वो लायबल थी टैक्स डिडक्शन के लिए इनकम टैक्स एक्ट के अकॉर्डिंग। तो यहाँ पर सुप्रीम कोर्ट ने फिर बोल दिया था कि ये डिमांड सही नहीं है, लेकिन फिर गवर्नमेंट ने IT act को अमेंड कर दिया था, वहां कुछ चेंजेस कर दिए थे और उसके बाद VODAFONE IDEA पर, वोडाफोन ग्रुप पर ये लायबिलिटी वापस आ गई थी। तो आप देख सकते हैं कि VODAFONE IDEA का एक केस अभी खत्म नहीं हुआ था। तो उसके बाद फिर 2017 में, तो आप देख सकते हैं डील 2007 में हुई थी, तकरीबन 12 से 13 साल से चल रहा है केस और अब 2020 में जाकर खत्म हुआ है। तो इंटरनेशनल ट्रिब्यूनल में गया, इंटरनेशनल कोर्ट में गया वोडाफोन, चैलेंज किया उन्होंने इंडिया की जो मांगे की जा रही है इंडियन गवर्नमेंट की, इंडियन टैक्सेशन डिपार्टमेंट की, और वहां पर अब बीस हजार करोड़ जो है वो पे नहीं करने पड़ेंगे। तो ये खबर जैसे ही बाहर आई, वहां पर आप देख सकते हैं कि VODAFONE IDEA में एक साथ तेजी आ गई और मार्केट ऑलरेडी बुलिश थे, तो वहां पर और बूस्ट कर दिया इस तेजी को। पर आपको अगर मैं वन मंथ का चार्ट लगाऊं तो आप देख सकते हैं पहले भी जब एजीआर की खबर आई तो वोडाफोन तकरीबन साढ़े आठ रुपए से बारह तेरह रुपए को छू कर आया था। तो आप देख सकते हैं थोड़े दिनों में चालीस से पचास परसेंट की तेजी आ गई थी। तो ऐसे में क्या होता है दोस्तों, ऐसे में एक ही चीज होती है कि जो बीच में प्राइसेस होते हैं, हाई प्राइस पर काफी लोग फंस जाते हैं। तो आप देखिए किसने अगर इन प्राइसेस पर बाई किया होगा वो तकरीबन बीस से पच्चीस दिन से VODAFONE IDEA में रुके होंगे, कुछ ने अपना लॉस लेकर निकल गए होंगे। तो एक ये होता है कि जब तक कोई न्यूज़ नहीं आए, सॉलिड न्यूज़ नहीं आए, जैसे अभी न्यूज़ आ सकती है कि VODAFONE IDEA पैसे उठाने की सोच रहा था पच्चीस हजार करोड़, तो वहां पर कंफर्मेशन आए, तब हम मान सकते हैं थोड़ा ऊपर जा सकता है शेयर का प्राइस। स्पेकुलेशन ऐसा हो सकता है कि VODAFONE IDEA अब रिकवर होगा, पर वहां पर आप सिर्फ एक या दो दिन की न्यूज़ की वजह से एक साथ तेजी जरूर आएगी, पर फिर से कंसोलिडेट करेगा जब तक कोई फंडामेंटल लेवल नहीं होगा। आपको अगर मैं चार्ट दिखाऊं voda idea का, तो कल हमने डिस्कस किया था, उस लेवल से हम डिस्कस करेंगे वापस। तो यहाँ देखिए कल VODAFONE IDEA बिल्कुल फ्लैट बंद हुआ था नौ रुपये दस पैसे पर, तो वहां से आज तेजी देखने को मिली है हमें। और वहां पर जो हमने लेवल बनाया था कल, याद होगा आपको कि ये एक तरीके का कंप्लीटली नहीं बोलता हमने, पर फिर भी हेड एंड शोल्डर्स पैटर्न बनता दिखाई दे रहा था। तो वहां पर आप देख सकते हैं कि एक ब्रेकआउट देखने को मिला और वापस इस चैनल में आ गया है वोडाफोन का शेयर। और वहीं आप अगर लंबे टाइम में देखेंगे, देखिए जून से तकरीबन एक डिसेंडिंग ट्रायंगल बनता दिखाई दे रहा था हमें। वहां पर एक सपोर्ट लाइन से VODAFONE IDEA बाउंस कर रहा था बार बार, एक से दो बार नीचे गया था, पर उनको हम नेग्लेक्ट कर सकते हैं। तो यहाँ पर जब ब्रेकआउट लेवल के आसपास पहुंचा तभी न्यूज आ गई और तेजी देखने को मिली। तब VODAFONE IDEA अगर आपको लेवल दिख रहा होगा इस चैनल के अंदर ट्रेड करता है तो यहाँ पर एक सॉलिड सपोर्ट क्रिएट कर सकता है और साथ में खबरें भी अच्छी है। खबर बुरी आई, जैसे आप जानते हैं जियो नए प्लान्स ला रहे हैं, तो फंडामेंटली नेगेटिव न्यूज आए तब तो आप मान सकते हैं नीचे आएगा, पर आप इस चैनल में मानता दिखाई दे सकते हैं। पर इस समय आप इसमें ज्यादा गेन्स के लिए इन्वेस्ट करने की मैं तो सलाह नहीं दूंगा। हालांकि ऐसे स्टॉक्स में टारगेट्स देना मुश्किल होता है जो एक ही दिन में 10 से 15%, कई बार तो 20% भी ऊपर चले जाते हैं, और यहाँ पर छोटी अमाउंट का स्टॉक है इसलिए ऑपरेटर का काफी बड़ा हाथ रहता है। लेकिन फिर भी मैं आपसे बोलना चाहूंगा आगे एजीएम मीटिंग है तो यहाँ पर उम्मीद है वोडाफोन इस रेंज को पकड़ कर चलेगा और उसमें शर्त है कि मार्केट बुलिश रहे। तो आज मार्केट काफी तेज था, पर अभी एक से दो दिन की और रैली देनी पड़ेगी ऊपर की तरफ अपने पुराने लेवल्स तक आने के लिए, और वहां पर फिर VODAFONE IDEA लेवल मेंटेन करके रख सकता है दस रुपए के ऊपर का। और कब तक ये, एक जब तक जब तक एजीएम मीटिंग नहीं होती, उसके बाद जो खबर आती है उसके बाद हम आगे डिस्कस करेंगे। पर फिलहाल आप शॉर्ट टर्म गेन्स के लिए स्टॉक बहुत रिस्की है क्योंकि ऊपर भी जा सकता है और ये नीचे भी जा सकता है और एक दिन में काफी बड़ा नीचे जा सकता है अमाउंट वाइज परसेंटेज वाइज देखें तो, और वहां पर आप आउट हो जाओगे स्टॉक से और आप लॉस लेकर बैठ जाओगे। ऊपर की तरफ गया तो ये ह्यूमन नेचर होता है दोस्तों, हमें और ग्रीड रहता है कि दस रुपये आ गए, चलो ग्यारह रुपये आ जाए, बारह रुपये आ जाए, और हर कोई नहीं निकल पाता। ये फैक्ट है कि हर कोई नहीं निकल पाता, बीच में काफी लोग फंस कर रह जाते हैं, इसलिए इसमें अभी रिस्की है। आगे के रिजल्ट्स आने दीजिए, सितंबर खत्म हो गया, यहाँ पर एजीएम मीटिंग और रिजल्ट्स आ जाएंगे, थोड़ी इंप्रूवमेंट दिखेगी परफॉर्मेंस में, फिर हम इसमें एक लॉन्ग टर्म का इन्वेस्टमेंट करेंगे। और अगर शेयर नीचे आता है काफी तो वहां पर एक अच्छा प्राइस दिखेगा, तब हम इसमें इन्वेस्टमेंट करेंगे ताकि नीचे की तरफ का डाउन साइड रिस्क काफी कम हो। तो आप देख सकते हैं कि तकरीबन 30 सितंबर को ढाई बजे वेडनेसडे के दिन एजीएम मीटिंग होगी और वहां पर हमें पता लगेगा कि पच्चीस हजार करोड़ जो अमाउंट उठानी है उसकी इनिशिएशन होती है या नहीं। तो ये थी दोस्तों voda idea से रिलेटेड LATEST NEWS और एनालिसिस। वीडियो पसंद आए तो लाइक कीजिए और ऐसी और वीडियोस के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए।